इस नए एपिसोड में नए लेक्चर में आप आज हम सिखाएंगे किसी भी function का domain range कैसे निकालते हैं सबसे पहले इसके बारे में बता दूँ कि यह domain range जो topic आप लोग सीखने जा रहे हो यह बहुत important topic है यह 11 में भी है 12 में भी है और यह competitive exam में सबसे ज्यादा matter करता है सबसे ज्यादा मतलब किसी भी question को solve करोगे उसमें domain range का जो concept होता है यह competitive exam में सबसे ज्यादा यूज होता है और यह बच्चे जल्दी सीख नहीं पाते हैं जबकि है simple बिल्कुल फिर भी सीख नहीं पाते हैं और ध्यान से सुनोगे ध्यान से देखोगे important होगा तुम्हारे लिए और आगे भी तुम्हारे सीवियर सी बोर्ड एक्जाम या एंडिया जेएक एक्जाम के लिए बहुत helpful होगा इस topic को सुनो कि domain range होता क्या देखो जैसे कोई function हम लिख देते हैं कोई function हमने लिख दिया मा मतलब कोई भी real number डाल सकते हो 1 2 3 4 1 by 2 1 by 3 1.2 1.2 कुछ भी डाल सकते हैं तो अगर हम x के जगह पे real numbers डाले हैं यहां x की जगह पे तो इस function का minimum value क्या होगा और maximum value क्या होगा range का मतलब क्या होता है range मतलब होता है औकात तुम minimum कितना कूद सकते हो maximum कितना jump कर सकते हो अगर jump में तुमारी आवकात देखनी है मानलो कि minimum तुम विमार पड़ गए बुखार हो गया तो भी एक मीटर कुद गया और जब स्वस्त हो तुम 5 मीटर कुद गया तो तुमारा range कितना हो गया एक मीटर से 5 मीटर यह होता है range range का मतलब इसका maximum और minimum value क्या होगा अब just imagine करो हम पढ़ाएंगे इस topic को लेकिन इसके बारे में पहले जानो कि हम क्या सीखने जा रहे हैं हमने एक algebraic function नॉर्मल algebraic function लिया इसमें कोई सा भी function आ सकता है technometric function आ सकता है inverse function आ सकता है exponential function आ सकता है logarithmic function आ सकता है और उन functions का domain और range कैसे निकालते हैं यह चीज़ इस topic के अंदर हमें सीखना है अगर मैं पूछू कि इसका minimum value क्या होगा तुम क्या जवाब दोगे इसका minimum value क्या होगा one क्योंकि तुम 11-12 class के हो तुमने observe कर लिया 11-12 के लामा तुम Amazon coach से पढ़ रहे हो तुम्हें पता चली जाएगा कि किसी भी quantity का अगर हमें square करेंगे तो वो positive होगा अरे power जब even number होता है तो value देगा positive और किसी positive quantity में अगर one जोड़ोगे तो one से कम आने का तो सवाल ही नहीं है यानि minimum इसका क्या हो जाएगा one minimum one कब होगा जब तुम x की जगा पे 0 डालोगे minimum इसका क्या होगा one होगा और maximum क्या होगा इंफिनिटी बिल्कुल सही आंसर देखो यह क्या नाम है पुस्कर यह सही आंसर दे रहा है यहां पे जितनी बड़ी संख्या डालोगे उतना बड़ा value आएगा पांच डालोगे 26 आजाएगा नहीं आएगा पांच क्या स्कार 25 और 26 दस डालोगे 101 आजाएगा 100 डालोगे 10,001 आजाएगा जितनी बड़ी संख्या डालोगे उतना बड़ा value आएगा जितनी छोटी संख्या डालोगे उतना बड़ा value आएगा छोटी पर भी बड़ाएगा कि minus का 100 डालोगे तो square करके तो positive होगा तब भी एक जोडने के बाद बढ़ा ही आएगा तो इसका तुमने क्या बताया कि maximum value जो होगा ये define नहीं होगा not define तो आज जो हम आप सीखने जा रहा है वो यही चीज़ सीखने जा रहा है दोखो यहाँ पे आपको एक normal function मिल गया आपने देखके अपने previous knowledge के अधार पे अपने knowledge के अधार पे आपने ये बता दिया कि minimum value इसका one होगा maximum इसका define नहीं होगा लेकिन हर जगा आप ये चीज़ नहीं बता सकते कि minimum क्या होगा, maximum क्या होता तो इसके लिए एक process बना हुआ है एक method बना हुआ है उसी method को आज हमें सीखना है कि किसी भी function का minimum value क्या होगा और maximum क्या होगा ये बहुत ज़्यादा important topic है तो थोड़ा ध्यान से सुनोगे और समझने कोशीज करोगे तो आगे बढ़ने से पहले एक बार मैं graphically बता दू कि मतलब domain क्या होता है और range क्या होता है graph के उपर कि होता है CVC board exam में क्या होता है एक number के कोई question आएगा graph बना देगा खाली graph बना के छोड़ देगा अब बोलेगा कि observe करो graph को observe करो उसके बाद बताओ कि इस function का minimum value क्या है और maximum value क्या है तो पहले हम तुमें वो सिखाते है ग्राफ को observe करके minimum और maximum value हम कैसे define करते है उसके बाद हम different functions का maximum minimum values निकालना सिखाएंगे उबना नहीं है हम बनाते छोटे छोटे वीडियो है क्योंकि आपको पता होगा पिछली बार मैंने sorts डाला था यूरिया वाला वो सचाई है ज्यादा देर तुम पढ़ना ही पाऊगे मैस हैसा है कि अगर ज्यादा देर पढ़ा दिया जाए तो पजल्ड हो जाते हो तो छोटे छोटे वीडियोज बनेंगे लेकिन domain range कि जितने वीडियोज बनेंगे लेक्चर वन, लेक्चर टू, लेक्चर त्री, लेक्चर फूर आपको सब देखना है उससे आप CVC में बहुत बढ़िया काम करोगे और competitive level पे भी बहुत बढ़िया काम करोगे तो चलो आओ हम सुरू करते हैं देखते हैं कि है क्या चीज, यह किस चुडिया का नाम है domain and range आप जो domain निकालते हो domain का मतलब क्या होता है x किसी भी function में x के जगा पे क्या डाल सकते हैं अब जैसे माल लो हमने fx is equal to लिख दिया x upon x minus 2 और मैंने बोला कि इसका domain निकालो का मतलब हुआ कि आप x की जगा पे क्या-क्या डाल सकते हो आप को कि हमें कौन सा किसी type का परती बंद लगा हम जो मर्जी डाल देंगे one डाल देंगे two डाल देंगे hundred डाल देंगे two hundred डाल देंगे five hundred डाल देंगे ऐसा नहीं है कुछ चीजों से बचना पड़ता है है की नहीं अब मान लो तुम्हें यहां से Everest की चड़ाई करनी है तो ऐसे हनुमान जी थोड़े के खुद के आप पहुंग जाओगे एकदाम Everest के उपर भाई उसमें ट्रैक बने हुए है जो परवत पर चड़ते हैं उनके लिए भी ट्रैक बने हुए किस रास्ते से जाना है अब ठीक है तुम्हारे पास रसी है कंटे है तुमने फेका अब जो स्लोप एकदम ऐसे होगा उसमें थोड़े चड़ जाओगे तो हर कुछ नहीं डाल सकते दो चीजों से बचना होता है किस से बचना होता है अब जो बचना है वो देखो जिसी से बचना है और यही दो concept तुमारे domain range के लिए सबसे ज़्यादा important हो गया पहला क्या है आयोटा से बचना है complex नंबर में जो आता है ना आयोटा उससे बचना है यह कब बनता है कब बनता है जब अंडर रूट के अंदर नेगटीव है दूसरा क्या है इंफिनिटी से बचना है यह इंफिनिटी जो होता है इंफिनिटी का मतलब क्या होता है कोई आकार नहीं है कोई इसकी सीमा ही नहीं है इससे बचना यह रियल नंबर नहीं होता है और infinity कर बचता है बनता है जब किसी भी digit के अपॉन में 0 डाल दोगे तो infinity बनता है मतलब आप डालो X की जग़ा पे जो मर्जी डालो लेकिन इन दोनों से आपको बचना है आयोटा नहीं बनना चाहिए infinity नहीं बनना चाहिए बाकि जो बने सब चलेगा रूट में कुछ बन जाए नेगटिव बन जाए पोजिटिव बन जाए पॉइंट के बाद 50 डिजिट आ जाए कोई दिकत नहीं है ये दोनों नहीं बनना चाहिए अब तुम कहोगे सर तो हम बचेंगे कैसे हमें कोशन देख क उस employee है कैसे पता चलेगा कि हमें बचना कैसे बचने का तरीका बता रहा हूं जब तुम्हें ये पता चल गया कि infinity तब बनता है जब नीचे 0 बने तो RC선 करोना कि नीचे 0 ना बने तो यह द्यान रखो यह रिमेडियल उपचार बता रहा हूं रिमेड़ी पहला उपचार तोहीं पता है कि रूट के अंदर नेगटीव आयेगा तोहीं आयोटा बनेगा। रूट के अंदर अगर पोजिटीव आ गया तो रियल लंबर बनाएगा। तो यहां पर तुम्हें क्या करना है तो रूट के अंदर जो क्वांटिटी है यह जीरो या उससे बड़ी होनी चाहिए यह दो चीजें यूज करना सीख लो तुम किसी भी फंक्शन का डोमें रेंज अराम से निकाल दोगे कहीं नहीं फसोगे अब जैसे यह लिखा था यह ल दो नहीं करेंगे यानि हम एकस को दो नहीं डालेंगे यानि एकस को दो नहीं डालेंगे तो इसका डॉमें क्या जायेगा? इसका domain हो जाएगा all real number except two जानि हम दुनिया के सारे real number इसमें डाल सकते हैं दो को छोड़के तो इन्ही दो चीजों का ध्यान रखना पड़ता है अब जैसा मैंने बताएगी x को हम domain बोलते हैं मतलब x की जग़ा पे जो values डाली जाती है उसको domain बोलते हैं और fx का जो value आता है अब दखो 2 को छोड़के तुम सब कुछ डालोगे 2 को छोड़के तुम 1 डालोगे 3 डालोगे 4, 5, 6, 7, 10, 100, 200 सब कुछ minus 1, minus 2, root 2, root 3 सब कुछ डालोगे जब उन values को डालोगे तो fx का कुछ तो value आएगा जैसे तुम्हें 3 डाल दिया उपर नीचे 3 डाल दिया तो 3 आ गया उपर नीचे 4 डाल दिया calculate करो 4 upon 4 minus 2 2 आ गया उस तो आ रहा है न तो ये fx जो value देगा उसी को हम range बोलते है यानि fx range क्या होता है range का मतलब होता है fx या y आप जो two dimensional geometry में graph बनाते हो बनाते हो न ग्राफ तो आप क्या करते हो एक x x बनते हो एक y x बनते हो यह जो x x बनते हो इसी को हम बोलते है doom and और यह जो y x बनते हो इसको हम क्या बोलते है range और y को ही fx बोला जाता है आपके exam में अगर कोई कोई graph ऐसा बना हुआ आ गया ऐसा बना हुआ आ गया यहां ऐसे देखो और यहां लिखा हुआ है दस यहां लिखा हुआ है माइनस का चार और y-axis को जहां पर यह काट रहा है यह point लिखा हुआ है 0,2 और यह जो highest, topest point दिख रहा है यहां एक point है 0,9 यह graph बना हुआ आगे आपके exam में और आपसे पुछा जाएगा कि बच्चो यह बताओ कि यह जो function आप देख रहे हैं यह graph देख रहे हो इसका domain क्या है और इसका range क्या है चलो ठीक है हम आप लोगों को मौका देते हैं आप इसको देखिए आप 10 मिनट से मेरे को सुन रहे हो यह बताओ कि इसका domain क्या है एकदाम सही answer है अरे तुमनों मेरे student हो तो सही कुछ तो बच्चे सही देंगे answer domain का मतलब क्या होता है x x मतलब यह graph x axis पे कहां से कहां तक प्षैला हुआ है यानि 4 से 10 तक प्षैला हुआ है तो आपका domain हो गया minus 4 से लेके 10 4 से नहीं minus 4 से पहला हुआ है और देखो यहां जो उन्हें गोल सरकल बनाया दोनों जगा इसमें भूस भर रखा है इस पे भी द्यान रखना है by the way अगर यहां पे भूस नहीं भरा होता यह hollow होता गोल सरकल खोकला होता खोकला का मतलब क्या हुआ आपको यहां पे open interval लगाना है और hollow का मतलब क्या हुआ आपको यहां पे close interval लगाना है तो यह हो गया आपके function का domain अब आया सवाल range का तो range का मतलब होता है y-axis यानि ये देखो कि हमारे graph की गहराई कितनी है ये कितना deep है ये कहां से कहां तक है depth इसका तो 2 से लेके 9 तक इसका depth है यानि इस function का range क्या हो गया 2 से लेके 9 तक यानि इसका minimum value 2 होगा और maximum value क्या होगा 9 तो ये था introduction of domain and range आपको मैंने इस function के domain range का किसी भी function के domain range का introduction दिया कि domain का मतलब क्या होता है range का मतलब क्या होता है अब हम बारी बारी से functions को लेंगे और उसमें domain range आपको निकालना सिखाएंगे अगले lecture का इंपिजार करो उसमें आएगा question और हम आपको domain range निकालके दिखाएंगे और method सिखाएंगे कि domain range कैसे निकालते हैं